इसे हाथ रफ करेंगे, तोनों आखो पर लगाएंगे, फिरी से आखे खोल रहेंगे इस्क्रीन पिखाये देरिये पुलो में? हाँ जी, हाँ जी कल हमने कुछ लंबा सीरीज पड़ी थी उसमें थोड़ा सब्सक्राव था तो आज हम इसको अच्छे से देखेंगे और एक एक बार जिस तरिके के हमारे नवर सेरीज हमारे पेपर से ना आती है, तरिके की नवर सीरीज मैंने निकार लिया previous question paper से, उनको solve करेंगे अब देखेंगे, आप सबसे पहले वह धीरे धीरे बढ़ रही है जैसे हमारी यह 15-29 क्या हो रहा ही एक सिक्वेंस में बढ़ रही है कुछ ज्यादा एकदम बड़ा नंबर नहीं आ रहा है तो इसको मतलब हम थोड़ा सा आडिया लगा सकते कि साया दिन के बीच में प्लस का कोई रूस अप्लाई करा गया होगा जिससे हम अग्णा LaborBook निकाल सकते हैं अगर हमारी कोई भी सिर्इज नहीं वह इधन तेजी से बढ़ती है तो उसके लिए क्या पैचान हो सकती है कि या तो हाँ पर square करा गया है या फिर हाँ पर cube करा गया है या फिर किसी number को multiply करकर वाँ पर लिखा गया है ये छोटा सा basic idea आप लगा सकते हो ये नि कहा सकती कि नहीं है ऐसा हो सकता है जैसे आप लोग first में देखे ये हमारे इसको सोग करने के लिए क्या कर गया है देखे फर्स्ट इसमें क्या कर गया हमारी अगर हम बन में four को plus कर दें फाइव और इसकी बात second में आप देख सकती ति four five में तर हम 10 प्लस कर देती तो हमारे पास 15 आ जाता है इदर हमें 29 लाना है तो हम 15 में 14 को प्लस कर देंगी तो हमारे पास 29 आ जाए तक समझ में आया तो आप लोग normal idea कैसे लगा सकते हैं जैसे हां पर आपको साफ दिखाई दे रहा होगा एक दम से हम कैसे कैसे normal idea लगा सकते कि क्या संक्या को प्लस कर जा रहा होगा आप देखो 15 में 15 जोड़ देते हैं 30 आ जाता है तो इसका मतलब कोई एक नंबर कम करके जोड़ा गया जो 29 आ गया है आप लोग इस तरीके से basic idea लगा सकते हमारे तकि चलगी से हमारा question solve हो जाए तो यह हमारी first वाला complete हुआ है अब आपको इसमें चेक करना है इसमें क्या pattern हम follow कर रहे हैं जिससे हमारा अगला नंबर बन जाए तो आप लोग देख सकते हो इनकी बीद में difference कितना आ रहा है है अगला नंबर क्या सकता है अगला नेक्स नंबर हमारा क्या आएगा तू तो आपके पास कितना आ जाएगा एटी हैं तक समझ में आ हाँ यहां तक हम समझ में आ गया कि हमने पाइप में 10 प्लस करा तो हमारे पास 15 आ गया है इसक्यूसमी मैडम ओ 16 आएगा ना 14 प्लस तू 16 आएगा ना आपने 18 लिखा वहाँ 16 आएगा प्लस टू होगा ना यहां पर 16 आ जाएगा हमारे पास हाँ प्लस टू करना है हां जी तो नेक्स हमारा क्या बन जाएगा यह 14 को जो गमने से प्लस किया तो हमारे पास 29 आ गया है 29 में आप किसकी प्लस करेंगे किसना जाएगा माय पास 45 प्लस करेंगे किसना जाएगा माय पास 45 एक बार रिपीट कर दीजिए एक बार पूरा शुरू से देखिए यह हमारी सीजीज है इसको में सोल्ब करने के लिए कि इसको थोड़ा थोड़ा से पार्ट में डिवाइड करतेंगी फर्स्ट हम क्या करेंगे तो फर्स्ट वाले को आप किनकी वीच्वें के डिफ्रेंस किना रहा है तो आप इसको अगर हम ऐसे आइडिया निया नहीं लगा पारे न आप इसको और पी स्वल्ब कर सकते हैं 29 में से 15 को माइनस कर दीजिए कितना आजाएगा हमारे पास 29 आजाता है हमारे प horribly Non को मैने क incarihिक लगा पाबेश करेंगे कि कितना आजाता है नंको MAN करते कितना जाता है आप लोग आप इनकी बाइस करना है इस प士स को फैना पर रहे हैं कि हमारे पास टैन आजाए 6 को plus करेंगे 4 में तो हमारे पास 10 ना जाएगा आपquinho क्फोर को finns करेंगे तो हमारे पास 14 ना जाएगा। अब आपको नेक्स क्या करना है नेक्स वाला नमबर वारा सिरीज कि साथ से क्या चल रहा है तू तू का नमबर आता है तो आप फूर्टीन में टू को प्लस करें तो हमारे पास कितना आजाएगा इस तरीके से मैम लेकिन अगर अब हमें 45 के नेक्स्ट नमबर अगर ढूंड़ना है तो फिर क्या करेंगे तू का माइनस फिर से इसको इसको पर हो रही है वैसे सीरीज जो बनाए जाती है ने वह हमारे पेपर के साब से ही तक यह बनाई गई है यह मैंने पेपर को पुराने के परीवेस को से पर हमें से निकाला था ओके माम नेक्स्ट वाला नमबर आप देखिए कि देखिए आप लोग क्या किसी को कोई आइडिया लिए इसमें क्या हो रहा है देखिए आप लोग अब आप लोगों को फिर से इनके बीच में डिफ्रेंस चेक करना है मैं 66 है क्या आंसर हांदी आंसर 66 है मैं बता जेती है एक बार कैसे निकाला लगा है देखिए फर्स्ट में आप देखिए यहां पर हमने 5 को प्लस करते हैं तो हमारे पास 6 आ जाता है अब आप 6 में ऐसे क्या प्लस करते हैं कि आपके पास 15 आ जाए तो अगर हम को प्लस करते हमारे पास 15 आ जाता है 15 में हम 13 को प्लस करते हमारे पास 28 आ जाता है है यहां तक समझ में आया है अब आपको इनके बीच में डिफ्रेंज चेक करना है जो सेकिंड लाइन हमने लिखी अब आप लोग आए देखी क्या इसका डिफ्रेंज बन रहे हैं पूर पूर करके डिफरेंस बढ़ जाए अगर हम पांच में चार को प्लस करते हैं तो नो आ जाता है नो में चार को प्लस करते हैं तो तेरा आ जाता है तेरा में चार को प्लस करते हैं तो हमारे पास सत्रा आ जाता है यहां तक समझ में आया है अब आपको क्या करना है सत्रा म अब आपको 45 में 21 को प्लस कर देना है तो हमारे पास कितना आजाएगा 60 इसमें किसी को को डाउट है नो डाउट मैं नो डाउट मैं नो डाउट नो चले नेक्स वाला आप लोग सॉल्व करें जल्दी से यह सेम पहले वाले के कुछ सेम उसी के जैसा है जल्दी से निकाले कोई भी अंसर बताईए कितना आया है 83 है क्या ना जी देखे आप लोग अब यहाँ पर आप देखे हमने 3 में कितना पलस कर आए 8 को हमने 3 में यहाँ पर 8 पलस किया तो हमारे पास 11 आ गया है 11 को पलस करते हैं तो मारे पास 23 आजाता है अब आप लोग ना देखों जैसे नॉर्मन आइडिया लगाते हो आप लोग ऐसे भी लगा सकते हो आप लोग नॉर्मल देखें 11 11 जोड़ेंगे कितना आता है 22 यानि किस से जाधा कुछ एक नंपर जाधा जोड़ा गया होगा न ऐसे चोटा चोटा आइडिया लगा। तुरंत इसमें का आइडिया लगा सकते हैं। आप देखे। 23 में हमने कितना प्लस्राइब किया। 16 को प्लस्राइब किया। तो हमारे पास कितना आगया है? 39 39 देखिए आप 39 है उसके बाद next number में भी 9 है तो आप इसमें अंदाजा लगा सकते हैं कि या तो इसमें ऐसा अंक जोड़ा गया होगा जिसके last में 0 होगी क्योंकि last में 0 होगी तो भी तो हमारे पास 9 आया होगा तो 16 के आसपास एकदम ऐसा नंबर क्या आता है? 20 जिसके last में 0 होती है जिसको जोड़ने पर हमारी अगला अंक बना होगा ठीक है? यहां तक समझने हैं सबको? यह सर्थ अब आप फिल से इनकी बीच का difference चेक करें चल्दी से कितना कितना बन रहा है? फॉर फॉर का इनके बीच में सबकी बीच बन रहा है वो हमारा फॉर फॉर का बन रहा है तो हमारा नेक्स नंबर यहां सेकिंड लाइन पर क्या आएगा? 24 24 आप इसे 24 में पलस कर दीजे कितना आ जाएगा? 83 84 83 9 में 4 को जोड़ेंगे 13 आ जाएगा 5 और 2 7 और 1 आज 83 यह समझ में आया सबको? यह सुरे इस नहीं पली था अब आप लोग यह देखें नेक्स यह वाला देखिए इसको सोल करिए 50 50 जी अब आप लोग हमने अभिदख जो सीरीज कम्प्लीट करी है वो कैसे थी? कि हमने उसने पलस करते वे जा रहे थी कोई भी संख्या थी वो ओल्ड इवन कुछ भी हो सकता है ऐसा कुछ नहीं था अब जो second वाला हमारा क्या बनता है तो अगर इनके बीच का जो डिफ्रेंस है ना वो कुछ इस तरीके से होगा या तो वो old number होगा या वो even number होगा अब आप इस वाले अगर सीरीज को हम देखते हैं तो देखे दो में हमने तीन यहाँ पे दो में हमने तीन को प्लस करते हैं अब इस तरीके से निकाल से निकाल सकते हैं तो आप यहां से डिएक्ट इसको देख सकते हैं यहां पे तेरा आएगा अब थर्टी सेवन में तेरा को प्लस करेंगे कितना आजाएगा आप इस तरीके से तेजी से निकाल सकते हैं फिर आपको सार्व करने की जोड़त नहीं है आप एक दो अंक तक आपने देखा उसके बाद आप नेक्स पर आजाएगे कि नेक्स पर कॉन सा नमबर आएगा तुरंद उसको परस करेंगे हमारे पास आंसर आजाएगा क्योंकि हमें पेपर में क्या है टैक्स का इसमें भाइदा है क्योंकि प्रेपर में हमें महां पर फैस फास केल्कुलेशन करना है हम कम समय में कैसे जादा कर सकते हैं यह चीज़ हमारी होने चाहिए यह सबगे आए नहीं सबको इन सब्सक्राइब लगा सकते हैं अब हम लोग मैक्स चलते हैं अभी देखिया आप लोग इसको सॉल्व करिए कि बताई आंसर कोई भी किसी का निकलाओ तो 125 और किसी ने निकाला आंसर अब लोग आप लोग देखिए इसको इसको कैसे करा गया है अब तक हमने 1 वाले देखा था कि कुछ नंबर को परन कर जा रहा है संद्सरानीय नंबर पर हमने देखा था कि हमारे सीरीज कुछ इस तरीकर की आ सकते है कि उनमें इवन इवन नंबर या फिर ओर नंबर को प्लस करके बन दिया है यह सेकंड टाइप है हमारा कि हमारी जो सीरी जा सकते है वह कुछ इस परकार भी आ सकती है आप वन को छोड़ दीजी अभी नहां टू को देखिए जो फोर है वो क्या हो सकता है टू इंटू तू का स एसी कूछ आ सकता है तो पोरह मारा जो है है वो क्या है टू का सक्वाइर बन रहा है आट ट्वेटी सेवन क्या होता है हमारा wealth तेका क्योगnels a sie συν Amarra क्या होता है वोन क्या सक्олжो कर सक्यार्वार अब आप सीविजू देखर क्या चल भी है वन ठूँ थ्रिम हमारा यह चल रह है उपर से हमारी क्या चल रही है एक बार हमारा क्या करेंगे तो हमारे क्या क्या करेंगे तो हमारे पास 30 six नमेन लिए seven seven का क्यूब करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 3, 4, 3 यह समझ में आया? मैम, 5 का क्यूब मुझे 5 का क्यूब 5 का जो क्यूब है कैसे आया 5 का क्यूब कौन सा अंसर है? यह देखे 5 का क्यूब चल रहा है 5 कितना आजाएगा आपके पास? 5 5s are 25 125 OK OK 20 का है OK OK मैम यह समझना है किसी को? कोई डाउट नहीं है न? जी मैं अब आप देखे Next Number अब आप लोग इसको solve करें 74 एक्याम 75 एक्याम जी और किसी ने निकाला answer आपने किसने answer बताया था? अभी 75 को एक बार बताया अपने कुन सीर्थी किसमे अप्लाई करी है जी माम मैंने टू के टू से मल्टिप्लाई किया है और प्लस वन माइनस वन प्लस वन माइनस वन करके लगाया है logic और इस वाले ट्रिक से लग किसी ना answer निकाला है, किसी को आती है यह देखिए यह वाला question यह देखिए ट्रिक्स के भी हमारे questions हमारे paper में आते है कि आप लोग इस तरी cases को solve करेंगे जैसे हमारा first लिखा होता है two तो हमने two में two को प्लस किया one two into two करा और one प्लस ने किया तो हमारे पास five आ गया है फिर nine को लेते है nine sorry five को लेते है five into two करा माइनस one करा तो हमारे पास nine आ गया है फिर nine into two किया प्लस one किया तो हमारे पास 19 आ गया है फिर 19 into two किया हमारे पास 37 आ गया है माइनस one करके और नेक्स ओला नंबर आ जाता है हमारा 75 अगर किसी को question को solve करने की कि इस से अलग कोई trick आती है तो आप लोग बता जिए मैंने इसको पलस से भी solve करने की कोशिश करी थी पर हवै तो नहीं कर पाई अगर किसी को गोश्य का जिए 75 answer हाद जी अगर किसी को आता है को अलग किसी तरीके से solve करने का क्योंकि कल किसी का आउट भी था कि ये 2 कैसे आया है अगर उन्हें इस बारे में कुछ स्वोलीज हो या उन्हें पता हो तो आप वो बता सकते हैं या कोई और ट्रीक लगा के इसको solve किया जा सकता है मैंने इसको पलस से solve करने की कोशिश करी थी पर मैं तो नहीं कर पाई अगर किसी को आईडिया हो तो बदा सकते हैं ये सब का solve हो गया है किसी को पाउट कोई डाउट है इसमें कैसे पता चलेगा इतना जल्डी कि यह कैसे solve हो जैसे आपने आभी तक तो हम वह माइनस करके यह करने है थे आप आप से रिपीट करी अपनी बाद माम देखे कैसे पता चलेगा जैसे इसको देखके अपने टूएं तू इंटू इंटु टू, माइनस वान, प्लस वन का फॉर्मूला लगाया, इतना जर्दी देखके कैसे वो क्या प्राक्टिस से आएगा? हयाज, कोई भी चीज हो, जैसे मैंने आपको बताया था, मैं आपको अपना नुगह बताती हूँ, जब मैंने स्टार्टिंग में यग्य करना स्टार्ट किया था, तो मैं मंतराज को न ऐसे जैसे मैंने याद कर रखा तो उनको ऐसी रटके, मतलब सुना था, जैसे ऐसी बोल को समझ नहीं पाती थे उनको छोटा छोटा दोड़ toड़ के पढ़ना शुरू करती हूं तरण्थ मुझे छोटा छोटा जहांि से मैंने तोड़ तोड़ के पढ़ना लिए Пом expect you do स्क्रीन दिखाई देरिये पुना मैं प्रवार जी मैं आपको क्या बता रही थी तो इससे क्या होते हैं कि आप बार बार इसाद भ्यास करेंगे तो आपको खुद दिखाई देने लग जाएगा खुद आइडिया लगा पाएंगी कि साइद इसमें यह ट्रीक अप्लाई हो सकती है यह हो सकती है तो आपने पतंजल आईगी वो सबसीजी आपके किसी उनको कोई आई है इसकी ट्रिक सॉल्व करने की सब को समझ में आई है हाँ आ गया अब आप इसको सॉल्व करें नेक्स नमबर यह तो कल वाला ही है हाँ जी करिया आप एक बाद पुर्चे सॉल्व करें इसमें भी कल डाउट साना वह मैं आपको बताऊंगी आज माम वो जो 125 लिखा है तो वो 126 होना चाहिए क्या यास यास मैं इसको टाइपिंग में गलत कर दिया यह कोशन में लिखा है 126 जी बिल्कुल आप सहीं हो यह 125 की जैंगे आप लोग अपनी कॉपी में कर लिजें 126 250 जैंगे आप लोग बताई आप लोग मतलब हमारी क्लास में 23 हैं पर कुशन आंसर एक ही निकला है अभी तक कल हो गया था आज फिर से नहीं आदा अरे ट्रिक नहीं लग पार हाँ वह तो इसलिए बोलते हैं कि हम लोग क्या करते हैं हमने एक बार एक चीए और हम छोड़ देते हैं आंसर बताईए दोसोपंद्रह क्या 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 है ओके और बताईए और को किसमें निकाला दोसोपंद्रह माम कि 125 की जगा 126 होगा न यह गलत लिखते हैं मैंने इसको आप्रोब कर लिजिए यह 6 है हमारा 5 नहीं है अब आप बताईए जिसने आंसर निकाला है उन्होंने कौन सी ट्रीक अप्लाई करिए इसको सोल्व करने में इमने कौट क्यूब है और फिर उसमें प्लस ट्रीक मइट कर दिया हम थे को कि युव कि प्लस व4 तो अभ जो नेक्स्माइगा भु फिक्स का क्यूब आईगा माईट कर्के इसका व्यूब करके कितना आया हमारे पास? 216 आरहा है तो उसमें माइनस 1 करेंगे तो 215 आजाएगा माइनस 1 करेंगे तो 215 आजाएगा सबका अंसर यह लोई है 215? यस मैम सबका सॉल हो गया है? यस माम सबका समझ में आया है देखे यह पूरा मैं करके बताएं हमने चुप कराया उसमे माइमस बन कर गया तो माइपास बन आ गया है फ़र हमने क्या किया है और उसमे पलस बन कर दिया तो हमाई पास त्विश्टी आ गया है नेक्स हमने चाहिए हो किया है और उसमे पलस बन कर दिया है तो हमाई पास त्विश्टी आकालना थी तो हम लोग क्या करेंगे और उसमें क्या कर देंगे माइनस वन कर देंगे तो हमारे पास कितना जाएगा है तू फिप्टी किता हमारा है हमारा तू शिक्स्टी कुछ इस तरीक़ आई यह बात आपको यह किसी को कोई डाउट है इसमेरा फूरा आप बापस निकाल से साउंस को कि बता देगे नहीं मैं कोई डाउट नहीं है ना कि अब आप इसको देखे जो मैंने इसको यह पूरा में इस तरीके से आपको बता है तो मैंने कुछ इस तरीके से मैंने इसमें फिर से लिखाये यह पर फिर भी आप लोग इसको देखें कल जब मैं आपको बता रही थी ना तो कल यह इस तरीके से मैं आपको सोल्व करना सिखा बता रही थी यहां पर टू है यह अगा कर दो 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 आपको यह बता रही थी यहां पर यहां पर या तो कोई स्क्वाइर का क्रेट को कोई रू इप्लाई करा गया है उसको फेचान करने के लिए क्रहा हैं मैंने क्वस्ट तू में से माइनिस वन कर देया टो जमारे पास रजैना है य॥ फिन्टर इट उन खागति है थिए ट्रीاط मेंट से माइनेश वन कर दिबन तो इसकी वह एंट पास बहुए फार तो मैं इसे को पहचान करा और नेक्स वारा नमबर देखा यह हमारे पैटन क्या चल रहा है इसमें 1,2,3,4,5,6 तो मैंने यहां पर पहचान करा कि यहां पर हमारा 6 का क्यूब आएगा 216 अब हमें क्या करना है उपर की साइड देखना है अब हमारा पैटन ही इसके क्या चल रहा है पलस माइनस पलस माइनस का तो हमारा यहां पर आगया पलस अब आपको पहचान करना है कि यहां पर हम क्या नमबर लिखिए जिसमें पलस वन करने के बाद हमारे पास 260 आ जाए मैं इस तरीके से कल आपको रहाना चाहीं अब समझ में आया है यह तो आप यह प्लस करने की बाद टू वढवन सेवन आएगा ना देखे अब आप इसको ज्यान देखे मेरा कहने का मतलब है कि यहां तक हम पोचे इस वाले नंबर को निकालने के बाद हमने नेक्स वाला उबर का नंबर निकालना है अब हम नीचे नहीं जा रहे हैं उपर जा रहे हैं आपको उपर का नेक्स नंबर यह वाला नंबर चेक करन तो आपको यहां पहचान करना है कि किहां प्या नबर लेकिया हमारा पहर्णी करने के बादU हमारे पास यह घाएगा यह मैं कहना चाहरु है कि बहुत है गली यही बात थी इसे तरीके से कि अब आपको नीचे नहीं आना है आपको यहां पर मैंने प्लस माइन सब्सक्रण करें कि टो आपको कि Çe Land कि सी नमरा कैसे आया है हमारे पास यह कैसे का से कैसे इस मैना संकिया की बास कि निकर इस यह तरीके से नमरत मैं ग्ली सिर्प आपके करने का जो तरीका था वो चेंज हो गया था हमांपे यह हमारा टू-फिप्टीन है सबको समझने आया यह आगे चले इस नंबर सिरीज में किसी को कोई डाउट नहीं है ना हमारी नंबर सिरीज आज संप्रीट होगी है अब नेक्स हमने कल आपको बोला था आलफाबेट्स के बारे में सब लोग नंबर सियाद करके आएं आलफाबेट्स के बताए हा निगम जी आप आने के पहले मैंने सब को बोला था 1 to 26 नंबर लिख लो A to Z सब लोगों ने नंबर लिखा जीवें अच्छा बताएं जल्दी से टोटल नंबर कितने होते हैं हमारे 26 26 हम उनको याद करते हैं तो कैसे चलता है हमारा अच्छा अब हमने इस टोटल नंबर याद कर लिया है मैंसे मैंने इसको पूरा तो याद नहीं कर रहा है एक बार मैं फिर भी जैसे मैंने इसको छोटा-छोटा करकी याद कर था मैं आपको बता देती हूं कुछी जैसी कोमन होती है जो हमें नेस्टरल याद रह जाती है जैसे हमारा स्टार्टिंग का आप आप सभी को याद है स्टार्टिंग का ना एक बी फी एन बी यह तो सभी को याद रहता है ना वन टू थी फोर नहां तक को याद रहता है और लास्ट में भी आप लोग देख दीजिए एक्स वाई जैड यह भी हमें यादी रहता है कितना आता है 24 25 एंड 26 यह तो कॉमन है यह तो सब को याद होगा बताईये जी में अब आप देखिए अगर हमें और कुछ को मन नंबर ऐसे होते हैं जो हम अगर बीच में से कुछ चीजों को याद कर लेते तो आसपास के हम खुदी आइडिया लगा सकते हैं अब हमारे मिडिल में कौन सा नंबर आता है याद है किसी को मिडिल नंबर कौन सा नंबर में आता है तो आप इसे इस तरीके से याद कर सकते कि M की नंबरिंग क्या होती है आप आप और देखे हमारा जैसे एल होता है इल का बताए किसीने कोई बी और ट्रिक से याद कर रखा हो जडिसा बताए यह की नंबरिंग क्या होती है 12 12 इस को मैं कैसे याद कर सकते है 12 बजे हूं क्या करते है कि लंच वारा वजे लंच और जैसे हमारा इंट है कि इंटना होता है हमारा इस पाइब मौर्निंग में उठते हैं तो पांच बन इस इविलिंग भी आग कर सकते हैं मॉर्णिंग में ठीक है अब नेक्ट नंबर आप देखिए एफ एफ कितना होता है हमारा शिक्स एक से आप याग रखे फिक्स फिक्स से क्या बन गया शिक्स ठीक है अब आप लोग देखिए जी यह हुआ जी अब जी में आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा सेवन याद यह देखिए यह क्या हो गया हमारा सेवन तो जी को आप ऐसे याद रखते हैं अब अगर आप देखे एट यह हमारा सोरी एच यह एच है अगर एच को मैं ऐसे कर दूँ पर से इधर से ऐसे कर दूँ तो क्या हो जाएगा यह एच तो यह हमारा हो गया एट एच अ अब H के आगे आता है हमारा ऐसे आसपास के नमबर तो हम यहाद ही रख सकते ना जैसे H के आगे आएगा I, I9 अब आप J को देखे J J कुछ इस तरीके से होता है यह किसकी सेब जैसा दिखाई दे रहा है ऐसे सेब किसकी होती है बताइए जीरो की सेब जैसे और यहाद करी अच्छा कोई खेल होता है जिसमें ऐसे कोई सेब का कुछ यूज किया जाता है Hoki तो J की सेब कैसी होते होकी और होकी की साथ हमें से क्या रखा जाता है बोल होता है न तो यह क्या होता हमारा 10 ठीक है अब आप लोग next number बताइए केग को कैसे याद रखा जा सकता है देखे मैंने इसको याद किया ऐसे इसको ऐसे याद रख सेथे तो जैसे राजा होते है न राजा क्या होते है एक से बढ़ कर एक होते है कुछ इस तरीके से ठीक है तो आप लोग ने इस तरीके से छोटे-छोटे ट्रिक्स बनाईए और खुद से जो आपको जैसे अच्छा लगता है ऐसे याद कर दीजी जैसे मैं और आपको बता देती हूँ N लिखा है हमारा? N कितना होता है? बताए किसी को याद हो तो? 14 14 अब लोग एक और देखिए पी को जैसे याद रख सकते हैं T20 सीधा ही होता है तो ऐसे कुछ-कुछ common words आप याद कर लिए जिसको पूरा याद हो सकता है वो सबसे अच्छा है बाकि जिनको पूरा याद नहीं हो सकता वो इस तरीके से छोटे-छोटे जो नॉर्मल नमबर है उनको छोटा-छोटा करके आप लोग याद रख सकते हैं वो फिर आपको इसमें से आसान कर जाएगा ज्यादा दिमाग निलगाना पड़ेगा उसमें से आप देखके भी कर सकती है बट फस यहीं को याद करना है याद करने से क्या होता है कि हमारा काम जल्दी हो जाता है एक वी का ट्रिक बताती हूं वी को हम दो फिंगर्स दिखाते विक्टरी को तो दो फिंगर्स याने 22 वी का यह भी ठीक है और कोई किसी को याद है कोई नंबर की ट्रिक मैं यह लिख लेना हम इजे ओटी वाई इजोटी हो जाएगा तो मैं उसमें इका फाइफ होएगा और जे का टैन ओ का फिफ्टीन टी का ट्वेंटी और वाई का ट्वेंटीफाइव यह भी है फाइब टैन फिफ्टीन ट्वेंटी एंट ट्वेंटीफाइव इस क्रिक को भी अप्लाइब कर सकते हैं आप लोग यह सब ठीटे लिख लिए और इनको अपने आसका बना करेंगे और बार बार आप उसको देखते रहेंगे तो आपके दिमाग में वो ठीटे स्पेड़ हो जाएगी ठीक है यहां तक सब को समझ में आ गया अब आप लोग नेक्स कोशन सोल्व करेंगे इसका आप लोग लिख लिए अपनी कोपी में बस सिंपल ही है हमारे पास डी जी जे एम पी एस यू एंड हमारा लास्ट आजाएगा एक्स जल्दी से लिखें और इस पर नंबरिंग कर देजे और फिर इसके बाद इसको सवल करके बताएगे नेक्स वाला नंबर क्या सब्सक्ता आएगा मैं मैं एसके बाद वी आएगा कि एस टी यू एक सेकेंड रूकिये रूकिये मैंने पूरा ही लिख्ध्यान सब्सक्राइब निकाल के देखी स्टार्टिंग से फिर से लिखती हूं में इसको डी जी जे एम पी की बाद आगया हमारा एस एस की बाद आगया हमारा वी और ये नेक्स वारा नमबर आपको निकालना है मैंने पूरा इसको कैसे सोल कर आगया होगा 25 वाइज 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 जेट दी जेट कैम आगया है मैं वाइज वाइज जी की इन किसे सब लोग इचो नंबरिंग करी सब लोग नहीं देखिये जी हमारा क्या होता है बताये और जी हमारा कितना होता है 10 13 16 19 22 22 तो 25 अब यहां पर इसके बीच का डिफेंस चेक कर लिजे कितना कितना बन रहा है 33 में एक सेकिन ये मैंने स्टार्टिंग में इसको सही लिखा ताई ये यू ये यही होगा अब यहां पर कितना कितना डिफेंस बन रहा है तो 19 में 3 को प्लस करेंगे कितना आजाएगा हमारे पास 22 22 ओके सोरी वी आएगा मैं वी था ओकी वी है अब आपको नेक्स वाला नंबर चेक करना है 25 25 और 25 हमारा किसका नंबर होता है वाय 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 उस तरीके से हम लोग वाय निकाल लेंगे तो इस पramण नंबर की तो इससे हमारा काम क्या होता है थोड़सा आसान हो जाता है ठीक है यह समझ मैं आ सоб को इसमन इसमन इसमना उसमने यह सब न को कोई डाउट है इसमने नो मैं अब आप लोगों के पास किसी की भी पास कोई से लेटर कोई वह है पॉच्छन तो आप लोग भी बता सकते हैं बाकी मेरा हो गया है मैंने इतना ही किया था बाकी का अगला था जो पता है तो यह हो रहा है आप लोग प्रेक्टिस करते रहेंगा तो यह सब्सक्राइब अब इन सब्सक्राइब किसी को कोई भी कोई डाउट था तो आप लोग बता सकते हैं और कल आप लोग यह जो नंबर्स है ना इनको अपने ट्रिक्स से याद करके आएगा और कल कोशन सोल्व करेंगे ना तो हमें क्या होगा असान पर जाएगा कल हम कोडिंग डिकोडिंग भी साथ में देख लेंगे तो हमारा यह तीनों टोपिक्स हमारे खतम हो जाएंगे अगर आप अभी से अपना टाइम लिए अगर आप अभी से अपना टार्गेट बना लेंगे ना तो लास्त तक आपका अच्छा हो जाएगा आज हीमान शी मैम की क्लास तो है ना हाजी है आज है किसी को कोई है आज-गर ना है किसी को कोई भी अब तक की कलास में कोई हमारा पास सब्सक्राइट विभी अब लागया है और भी सतल ओद और और किसी को कुछ बोलना हो कोई Credit कि क्ल्शहाल और कॉछ दिद्रweck वियाग आजो तो आप बता सके इस मैं एक्चुली कलकी और परसो की रिकॉर्डिंग ग्रूप में नहीं आई हुई क्योंकि बीज बीच में नेट्वर्क अगर चला जाता है ना तो हम लोगों को वो जो गया हुआ रहता है तो हम लोग यूटूब का देख लेते तो कलकी भी आई नहीं है अभी तक कि कलकी क्लास का क्या है उसमें थोड़ा से नेट्वर्क का इश्यू भी हो रहा था बाकि जो कल पढ़ाए गया था नो मैंना आज फिर से सारा रिपीट कर दिया है तो आप लोग आज वाली जो रिकॉर्डिंग आए उसको देख लीजेगा और परसो की परसो कुनम में कॉन से परसो के पहले एक्वेशन एक्वेशन चल रहा था वह सायद ग्रूप में आगई अगर नहीं आई होगी तो मैं चेक कर लूँ और मैंने बोल से को बोल देंगे वो डलवा देंगे हां थैंक यू मैं मैं इसके बुक का कोई PDF होगा गया solve करने के लिए इसकी बुक का PDF मैंने नहीं देखा क्योंकि मेरे पास books है KVS मदान की इसलिए मैंने PDF ध्यान नहीं दिया बाकि आपको प्रिवेशन पेपर की PDF दी गई है उसमें प्रिवेशन पेपर की PDF दी गई है उसमें भी सारे है मैं देखना पड़ेगा मैंने तो अभी ना इससल कुद की बुक्स मंगवाई चाल मैंने पिछले साल ना पढ़ा़ा ही किति ना बुक्स मंगवाई थी मैथ इसलिय अब ही तो मैंने पीडियेफ पे ध्यान ने दिया क्योंकि पीडियेफ से नहीं आता कुछ की बूक्स खरीदना ही सबसे बेटर वे खरीदी सब्सक्राइब मैं भी यह भूख खरीद लूँगे मैं मुख खरीद लीजिए उसमें बहुत सारे प्रैक्टिस के कॉशन्स हैं आप लोग डेली प्रैक्टिस करेंगे ना तो उससे भी अच्छा बन जाएगा चीक है माम अब बाकि सबसे अच्छा है आपके परिवे से कॉशन्स पेपर के आपको प्रीडियाफ दी गई है आप उसके भी जादा तर आप को सिस करें कि आपको कॉशन्स पेपर ही सौल्व करना है उसी में से आप प्रैक्टिस करिए क्योंकि उससे जादा अच्छा हमारा लगेगा आपको लगेगा यह तुबूटीजी यह पर हर साल हार्ट तफ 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 उसका लेवल बढ़ते जाता है जैसे जैसे वह बढ़ रहा है यह वह आजाएगा ग्रूप पर अपने अब ही मुझे लगता रिजल्ट आने के बाद लेंगे जैसे आजाएगा इसके बाद निकल जाएंगे जब में में डाल सकते हो इस समेस्टर में तो आप डाल सकते हो पर समस्टर में डाल देते हैं है जी बिलकुल कि और एक डाउट है में अगर नेट की अनेट का अगर लिमिट ये कर लिया हमने पासाउट कर लिया तो फिर अगर जैयर आफ का हमें स्कोर लाना है तो फिर से त्राइक रसे ते